हेलो एब्रिवन आप सभी का सवकत है दा बैस्ट बिउटी जॉंक्षन पर और आज मैं रेव्यू लेकर आए हूँ इसका और यह हैं एवोन नाच्रल स्के लिपडाम, यह स्ट्रॉबेरी स्कॉर्बरी लिपड और यह च्यरी लिपडाम और ये दोनों ही lip balm मैं काफी time से use कर रहे हूँ और इन दोनों ही lip balm की जो quantity है वो मैं आपको बता देती हूँ 4.5 grams दोनों की quantity है और ये दोनों ही का जो price है वो है 199 rupees यानि एक 199 का और एक 199 का यानि की लगबग 200 ही रुपए हो गए so 200-200 रुपए ही मान के चलिए 199-199 और इन दोनों का ही जो shelf life है वो है 3 years जो की यहां पर mention रहता है यहां पर इसकी expiry date लिखी रहती है और manufacturing date भी लिखी रहती है तो ये जो दोनों ही lip balm है वो मैं काफी time से use कर रही हूँ और sunscreen है दोनों में तो ये एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि sunscreen से क्या होता है जब आप ऐसे lip balm लगाते हैं जिनके अंदर sunscreen होती है तो उसे आपके lips dark होने से बच जाते हैं जब भी आप धूप में जा रहे हैं कई जा रहे हैं तो उससे sunscreen से यह फायदा होता है कि आपके जो lips है वो dark नहीं होते हैं और इन दोनों ही लिप बाम में कोई ऐसा खास टिंटेड नहीं है यह मतलब कि जादा आपके लिप्स पर यह दिखाई नहीं देंगे जादा पिंक नहीं करेंगे अब मैं इनके दोनों को ही आपको खूल करके बिल्कुल ऐसी ही packaging आती है मैं पहले और ये भी चीज़ बतादू आपको कि दोनों की packaging भी बिल्कुल ऐसी ही आती है और कोई अलग से packaging नहीं होती है इसकी अब मैं दोनों को दिखा देती हूँ यह है strawberry वाला तो यह खोल कर मैं आपको दिखा देती हूँ इसे मैं काफी उस कर चुकी हूँ और इसकी quantity काफी अच्छी होती है 4.5 ग्राम कौंटिटी बहुत होती है यह केवल इतना ही बचा हुआ है आप देख सकते हैं बस इतना ह भी color नहीं देगा आपे lips पर और जो दूसरा वाला lip balm है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ यह है cherry वाला और यह cherry का lip balm भी जो है आपको dark दिखाई जरूर देगा यह थोड़ा सा इसके अंदर होता है यह बिल्कुल भी color नहीं देता लेकिन यह थोड़ा सा color देता है लेकिन बहुत जादा color नहीं देगा तो इसलिए जो college going है या जो छोटी लड़किया है वो भी इसे use कर सकती है schools वगेरा के जो बच्चे हैं वो भी से school में जाने वारी लड़किया भी use कर सकती है क्योंकि इसमें कोई color नहीं होता तो उनको कोई ऐसी परिशानी नहीं होगी अब मैं मैं आपको इसे apply करके इन दोनों ही lip balm को apply करके दिखा देती हूं जिसे कि आपको समझ में आ जाए कि किस तरीके से lips पर दिखते हैं तो सबसे पहले मैं यह strawberry वाला जो lip balm है यह आपको लगा कर दिखा देती हूं तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इसमें कोई भी आपको color दिखाई नहीं देगा आपको कोई color नहीं दिखाई दे रहा होगा यह बिल्कुल plane है बस moisturize कर रहा है आपके skin सरी आपकी lips को बाकी ऐसा कोई भी color यह नहीं दे रहा है लेकिन अब मैं दूसरा apply करके दिखाती हूं तो पहले यह पोच देती हूं उसके बाद मैं दूसरा आपको apply करके दिखाऊंगी तो मैं पोच कर भी दिखाऊंगी आपको कि इसका जब मै कि लाइट सा color है बहुत light color है इतना light है कि बिल्कुल दिखेगा भी अब मैं दूसरा यह लगा रही हूं यह है cherry वाला और यह जो cherry वाला है यह भी लगा करके मैं आपको दिखा देती हूं कि यह lips पर कैसा दिखेगा सच अज इसका भी कोई color आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा क्योंकि इसमें बाकरी में दोनों ही lip balm में कोई भी ऐसा खास color नहीं होता है सिर्फ यह आपके lips को moisturize करते हैं और वो भी 4-5 hours तक आपको अच्छे से आपके lips को moisturize करते हैं चार से पांच घंटे तक आपको बिलकुल इन रियप्लाई करने की जरूवत नहीं पड़ेगी चाहें यह छुट जाएंगे हट जाएंगे लेकिन आपको दुबारा से रियप्लाई करने की जरूवत महसूस नहीं होगी इस तरीके से यह इतना अच्छे से से यह कर देते हैं अब मैं इसे भी खटाकर एक बार दिखा देती हूं कि किस तरीके का इसमें जो कलर आ रहा है वो किस तरीके का आ रहा है तो वर भी मैं आपको दिखा देती अ legisl頭 यह देखिए इसमें थोड़ा सा कलर है लेकिन जो स्टॉबेरी वाला है उसमें बहुत ही हलका कलर है लेकिन इन दोनों को ही लगाने के बाद इनका कलर पता नहीं चलता है लिप्स पर तो आराम से जिनको कलर अच्छे नहीं लगते सिर्फ लगता है कि मौस्चराइज रखना ह और जो छोटे बचे स्कूल गोइंग गर्ल्स है वो भी से यूज कर सकती है तो यह था मेरा आज का रिव्यू आई होप मेरा रिव्यू आप लोगों को अच्छा लगा को तो अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जर